पीड में आके बहुत ज़्यदा गलत मैं फास गया हूं यार यहां पर सो हेलो वेलकम बैक नमसकार और जैसरी राम बात करेंगर हमारे टॉप थ्री पांडालों की तो उनमें से हमारा जो तीसरा सबसे टॉप पांडाल है वो मलेशिया के ट्विन टावर का सिंगल टावर है जी हाँ अब भी हम जीस पांडाल के सामने खगा है वो पांडाल आमरा केजन क्लब के द्वारा बनाया गया और यह जो मलेशिया का ट्विन टावर है उसका एक सिंगल टावर का प्रारोप यहां पर तयार किया गया है जो की देखने में काफी अच्छा लग रहा है यहां आने के लिए से उत्रों गया और यह रोड प्लाटफॉर्म से बाहर की तरफ आएगा और यहां से आप इस पांडाल को लेट साइड में देख सकते हो इजली देखने को मिल जाएगा चली अभी आगे इंटिरियर दिखाते हैं कि अंदर में कैसा तयार किया गया है बाहर से तो बहुत ही बव्या लग रहा है लेकिन अंदर से अभी देखा कैसा तयार किया गया है बव्या है विडियो में आगे बढ़ें और अगर बात करें हम तो आप दूसरे पांड डाल की यालिए टॉप सेकंड पांड डाल की वह ने बढ़ेंगी आगें यहां प्रसूत कि देखनें बहुत हैं अब मैं अंदर के साइड जाओंगा तो आपको इंटिरियर भी दिखेवाताओं कि कैसा इंटिरियर इस पांडाल का किस भव्युकत तरीके से सजाया गया कर दो यहां इसी नहटी रेल मार्ट में एक काली पूजा के पांडाल के पास में यह बहुत बढ़ा मीला का अयोजन होता है हर साल और इस साल हुआ है ऑप जुला देख सकते हो यह जुला देख सकते हो बहुत सारे जुले है Pale डिसको दैंसर ची से हम लोग बोलते हो वह देख सकते हो बहुत सारे स्ट्रीट पूर्स लागे हैं यह सब सारी दुकाने देख सकते हो अधर बच्चों के लिए जूले लगे ही लगे हैं सो आप जरूर से जरूर आका इंजॉय भी करना अभी जिस पांडाल के सामने मैं खड़ा हूँ नेटी की टॉप पांडालों में से यह एक ऐसा टॉप पांडाल है जिसका एक ऐसा यूनिक थीम रखा गया जिसकी कोई कलपना नहीं कर सकता जी हाँ इस पांडाल का थीम अर्जुन का लक्षे वेदन है और यह पांडाल नेटी स्टेशन से हद से जादा 200 मीटर की दूरी में ही बनाया गया है जादा बनाया है झाल झाल